जब ई लर्निंग की बात आती है तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के टीचर्स का बुरा हाल हो जाता है, क्योंकि उनको ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर अपनी PowerPoint presentation में यूज़ करने पड़ते हैं। कभी कभी ऑनलाइन या ई बुक से उनको ये स्ट्रक्चर मिल जाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ the cases क्या करना पड़ता है कि उनको ये स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पड़ते हैं। तो इस बार हम एक सॉफ्टवेयर के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है chemdraw, जिसमें से आप ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हो। Not only organic structure को ड्रॉ करना, लेकिन इसके कुछ molecular structure, chemical reaction हो, नैनो ट्यूब हो, कुछ इंस्ट्रूमेंट हो, ये बहुत सारे फंक्शन लाइक एमिनो एसिड हो, 3D molecular model हो, ये काफ़ी कुछ काम आप chemdraw software से कर सकते हैं। इवन chemdraw software से आप किसी भी मॉलिक्यूल्स का 1H NMR या 13C NMR भी जनरेट कर सकते हो। ऑल्सो अगर आप नेम जानते हो तो नेम से स्ट्रक्चर और स्ट्रक्चर ड्रॉ किया तो उस पर से उसका IUPAC name भी आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये पूरा वीडियो रहेगा tutorial for the what chemdraw software. तो ध्यान से पूरा वीडियो देखिए और कोई भी क्वेरी हो तो मुझे आप कमेंट में पूछ सकते हो। और साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपनी फेसबुक पेज का एक लिंक भी दूंगा, जहां से आप ये जान सकते हो कि ये सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, सो देखते रहिए पूरा वीडियो। तो चलो दोस्तों, पहले हम इसका कुछ इंटरफेस समझ लेते हैं chemdraw का। तो ये है जनरल टूल बार, ये है मेन टूल बार और ये है स्टाइल टूल बार। अगर आपके chemdraw software में ये तीनों टूल बार नहीं आती है तो आप यहाँ पे व्यू पे जाओ और यहाँ से उसको इनेबल कर सकते हो। ये देखो जनरल टूल बार में अगर ऐसे ऑफ करो तो यहाँ से निकल जाएगी, लेकिन वापस लाना हो तो ऐसे करके ये टूल बार में इधर से वापस ला सकता हूँ। तो अब सिंपल हम स्टार्टिंग करते हैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करने से। अगर मुझे कोई 6 मेंबर चेन ड्रॉ करनी है, लॉन्ग लीनियर चेन, तो कैसे करूँगा? तो यहाँ पे ऐसे चेन है, यहाँ पे मुझे 6 नंबर तक उसको खींचना है। देखो यहाँ पे 6 लिखा गया, मतलब ये 6 मेंबर चेन हो गई। अब छोड़ देता हूँ तो देखो कार्बन कितने 1 2 3 4 5 एंड 6 मेंबर चेन हो गई। अब सपोज कोई अल्काइल ग्रुप या कुछ मिथाइल ग्रुप या इथाइल ग्रुप लगाना हो तो कैसे लगाएंगे? तो यहाँ पे सॉलिड बॉन्ड पे जाओ और यहाँ से देखो ये आप जो भी चाहे यहाँ से इसके अंदर ग्रुप लगा सकते हैं। तो ये एक स्ट्रक्चर रेडी हो गया, लेकिन ये जो स्ट्रक्चर रेडी हुआ ये बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर हुआ है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे CH3 CH3 CH ऐसा लिखा हुआ चाहिए तो कैसे करोगे? तो सिंपल आपको जाना है व्यू पे, व्यू से जाओ आप पीरियोडिक टेबल विंडो पे, तो यहाँ पे पीरियोडिक टेबल विंडो आ जाएगी। यहाँ ये मिनिमाइज है, यहाँ पे उसको क्लिक करोगे, देखो और मैं दिखाता हूँ कैसे करोगे इसको ओपन।
यहाँ से क्लिक करोगे तो ये ऐसे ओपन हो जाएगी और यहाँ से आपको C select करना है और जहाँ पे कार्बन चाहिए तो देखो यहाँ पे CH3 हो गया, ये CH3, यहाँ पे करोगे तो CH, यहाँ पे करोगे CH, ये CH2, CH3, CH2, CH2, CH3, ये पूरा स्ट्रक्चर रेडी हो गया। अगर मुझे यहाँ पे OH करना है तो मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ से O लिया और यहाँ पे क्लिक कर दिया तो ये OH हो जाएगा। अगर यहाँ पे NH2 करना है तो सिंपल N लेके क्लिक करोगे तो NH2 हो जाएगा। अगर यहाँ पे बीच में ऑक्सीजन करना हो तो क्या करो, डायरेक्ट O लेके भी कर सकते हो, लेकिन अगर ऐसा ना करना हो तो एक दूसरा भी ऑप्शन है, ये सिलेक्ट करो टेक्स्ट और जहाँ पे भी चेंज करना हो वहाँ पे क्लिक करो। मुझे यहाँ पे O करना है तो कीबोर्ड से मैं O लिख के एंटर करूँगा तो ये बीच में O आ जाएगा। तो वैसे आप ये chemical structure या molecular structure draw कर सकते हो। तो ये था हमारा पहला पार्ट, chemical structure draw करना। अब दूसरा, आप यहाँ पे और क्या कर सकते हो, तो अगर मुझे इसकी कोई रिएक्शन लिखनी हो तो क्या करूँगा, यहाँ से प्लस लिया मैंने और साथ में किसी के साथ मर्ज कर सकता हूँ, लेकिन ये छोटा दिख रहा है तो यहाँ पे सिलेक्ट करके इसको बड़ा कर सकता हूँ। सपोज उसकी रिएक्शन मुझे फिनॉल के साथ करनी है तो यहाँ से बेंजीन रिंग ली, यहाँ पे देखो 5 मेंबर 6 मेंबर सभी ऐसी रिंग मिल जाएगी आपको। यहाँ पे मुझे इसको फिनॉल करना है तो यहाँ पे ऐसे करके O करूँगा तो ये यहाँ पे आ गया OH, मतलब कि ये दोनों हमारे रिएक्टेंट रेडी हो गए। अब प्रोडक्ट के लिए मुझे करना है एरो, तो एरो यहाँ से मिल जाएगी आपको, बहुत सारी वैरायटी ऑफ एरो मिल जाएंगे। तो ये एरो लिया और ये एरो मैंने यहाँ से ऐसे ड्रॉ कर दिया। कुछ रिएक्शन कंडीशन लिखनी हो तो ये ए पे सिलेक्ट करो और अगर हीट है तो डेल्टा, तो डेल्टा कहाँ से लाओगे आप, तो उसके लिए सिंपल है, व्यू पे जाओ, व्यू पे आके आप शो कैरेक्टर मैप विंडो पे जाओ। तो ये कैरेक्टर मैप विंडो को यहाँ से इसको मैक्सिमाइज करो और यहाँ पे आपको ये डेल्टा मिल जाएगा। देखो डेल्टा यहाँ पे आ गया। अब इसको मिनिमाइज भी कर सकते हैं, क्लोज भी। और कंडीशन के लिए सपोज H2SO4 लिखना हो तो सिंपल लिख दो H2SO4, लेकिन यहाँ पे 4 and 2 वो हमें सबस्क्रिप्ट में चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो कैसे करो, उसको सिलेक्ट करो और कीबोर्ड से F9 press करो तो वो सबस्क्रिप्ट में चला जाएगा। सेम 2 के लिए करो, सिलेक्ट करके F9, तो ये हो गया। अगर ये देखो लेफ्ट जस्टिफाइड है, इसको सेंटराइज करना हो, मिडल में सेंटराइज, तो सेंटर जस्टिफाइड में कैसे करेंगे, सेंटर में यहाँ से क्लिक करो तो ये पूरा सेंटर्ड हो जाएगा। अगर आपको पतला सा लग रहा है तो बोल्ड करना हो तो ये बोल्ड करो, बोल्ड हो गया। और फिर से यहाँ से सिलेक्ट करके आप जैसे अरेंज करना है उसको अरेंज कर सकते हो। अगर मुझे इस रिएक्शन कंडीशन पे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क करना है तो ये टेक्स्ट बॉक्स लिया, यहाँ पे टेक्स्ट और ये क्वेश्चन मार्क, मतलब अब स्टूडेंट लिखेंगे इनमें क्या रिएक्शन होगी। तो बाय this way आप ऐसा पूरा अरेंजमेंट कर सकते हो किसी भी रिएक्शन के बारे में।
अब दूसरा कि रिएक्शन तो लिख दिया, अगर मुझे कोई 3D model बनाना हो तो ये chemdraw से कैसे बनेगा? तो यहाँ से जो भी स्ट्रक्चर का 3D model करना हो उसको सिलेक्ट करो और जाओ यहाँ पे व्यू पे और क्लिक करो शो chemdraw 3D hot link. तो ये यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये पूरा एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगा जिसके अंदर आप ये 3D model देख सकते हो। ये डिपेंड करता है आपकी कंप्यूटर की स्पीड पे, ये कितना जल्दी खुलता है। तो देखो ये हो गया मेरा 3D model. जैसे आपको घुमा फिरा के दिखाना हो आप पूरा दिखा सकते हो। अगर आपको लेबल करना है तो यहाँ पे लेबलिंग हो जाएगा कि देखो ये नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, ये कार्बन, हाइड्रोजन, ये पूरा लेबलिंग हो सकता है। और कैसे भी घुमा फिरा के आप अपने स्टूडेंट को दिखा सकते हो। अगर सिमेट्री पढ़ा रहे हो तो सिमेट्री में ऐसे 3D model आपके पास फिजिकल ना हो तो ऐसे वर्चुअल मॉडल भी आप दिखा सकते हो। कुछ पर्टिकुलर एरिया सिलेक्ट करके दिखाना हो, लाइक ये है पूरा एरिया दिखाना हो तो देखो ऐसे करके आप शिफ्ट प्रेस करके जितने भी है सिलेक्ट करके दिखाना है ये सिलेक्ट कर दो और ऐसे रोटेट करके आप पूरा ग्रुप दिखा सकते हो। तो ये पॉसिबल होगा 3D hot link में। अब चलो इसको रोटेशन कंटिन्यूस दिखानी है तो देखो ये कंटिन्यूस अपने आप रोटेट होता रहेगा, एक साइड जाएगा वापस आ जाएगा, और यहाँ पे करोगे तो एक ही साइड पे घूमता रहेगा। तो ये हुआ हमारा 3D hot link, मतलब कि 3D model. अब दूसरी बात करते हैं हमारे इस स्ट्रक्चर की। ये मैं क्लोज कर देता हूँ। अगर आपको इसका IUPAC name generate करना हो तो कैसे करोगे? तो यहाँ पे सिंपल स्ट्रक्चर सेलेक्ट करके राइट क्लिक करना है, एनालिसिस में जाना है और नेम करना है, तो आपके स्ट्रक्चर का IUPAC name अपने आप जनरेट हो जाएगा। इवन नेम पे से स्ट्रक्चर करना हो तो भी आप कर सकते हो। सपोज मेरे पास ये इसका नेम है और स्ट्रक्चर नहीं है तो कैसे करोगे? उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे स्ट्रक्चर जाओ, नेम टू स्ट्रक्चर जाओ और यहाँ पे उस जो भी नेम है उसको यहाँ पे क्या कर दो, पेस्ट कर दो। तो कॉपी किया हुआ नेम मैंने यहाँ पे पेस्ट किया और सीधा एंटर किया तो ये स्ट्रक्चर बन के यहाँ पे आ गया। लेकिन ये बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर यहाँ पे मुझको मिल जाएगा। तो ये था स्ट्रक्चर टू नेम और ये था नेम टू स्ट्रक्चर। अब ये chemdraw और क्या कर सकता है वो मैं बताऊं कि सिर्फ नेम्स टू स्ट्रक्चर और स्ट्रक्चर टू नेम नहीं, और भी कुछ है यहाँ पे। यहाँ पे राइट क्लिक करके अगर आप करते हो एनालिसिस में ऑल, तो देखो कितनी प्रॉपर्टी मिलेगी। Chemical formula, exact mass, molecular mass, M by Z ratio मतलब mass spectroscopy analysis, elemental analysis, ये सभी यहाँ पे आपको कैलकुलेटेड फॉर्म में मिल सकते हैं। अगर आपको इस कंपाउंड का 1H NMR और 13C NMR चाहिए तो भी पॉसिबल है। ऐसी molecule को सिलेक्ट करके रखो, यहाँ पे जाओ ऑब्जेक्ट में और करो प्रेडिक्ट 1H NMR shift, तो ये मिल गई इसकी कैलकुलेटेड और प्रेडिक्टेड 1H NMR shift और फुल कैलकुलेशन के साथ। ये देखो और कुछ करना हो हमें 13 से NMR, तो सेम वे हमें वैसे ही स्ट्रक्चर पे जाना है और 13 से NMR shift, तो ये मिल गया उसकी 13 से NMR shift मिल गई और नीचे है उसकी कैलकुलेशन। तो ये था हमारा 1H and 13 C NMR by chemdraw, लेकिन ये प्रिडिक्टेड है, मतलब कैलकुलेशन से आए हुए आंसर है, एक्सपेरिमेंट के साथ उसको मैचअप कर सकते हो। और अब आगे कुछ देखना है इसके बारे में, तो molecule मॉडल हो गए, 3D हो गए। अब मैं आपको एक सेटअप दिखाता हूँ कि लाइक मुझे कुछ अंदर लिखना हो लाइक TLC, तो यहाँ से TLC भी आप ऐड कर सकते हो। पर्टिकुलर RF पे आपका स्पॉट ऐसे विजुलाइज करके रख सकते हो, लॉन्ग टाइम के लिए कुछ स्टोर रखना हो तो। अब मैं एक रिएक्शन सेटअप यहाँ पे बता रहा हूँ कि क्या क्या कर सकते हो। ये तो सारे डिफरेंट डिफरेंट लाइक ये चेयर कन्फर्मर है, ये भी कर सकते हो। ये 4 मेंबर हमारे यहाँ एक साइक्लोब्यूटेन है, ये साइक्लोप्रोपेन है, ये सभी बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिल जाएंगे। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पे कुछ वैरायटी भी आपको मिल जाएगी। देखो एडवांस बायोड्रो में आपको DNA का स्ट्रक्चर और ये काफ़ी कुछ बायोलॉजिकल आपको स्ट्रक्चर मिल जाएंगे। यहाँ पे जो भी चाहिए उस पर सिलेक्ट करके आप वहाँ पे क्लिक करो, वो आ जाएगा। और भी कुछ स्ट्रक्चर है हमारे केमिस्ट्री के भी, लाइक एमिनो एसिड भी है यहाँ पे, कुछ बाइसाइक्लिक कंपाउंड, और मोस्ट इंपॉर्टेंट तो एक क्लिपवेयर है। क्लिपवेयर में क्या आप पूरी कुछ रिएक्शन सेटअप कंडीशन दिखानी हो तो वो भी कर सकते हो। लाइक मैंने ये लिया स्टरर, तो ये स्टरर आ गया। स्टरर को थोड़ा सा यहाँ पे लेते हैं, ये मैं हटा देता हूँ। अब उसके ऊपर मुझे एक फ्लास्क रखना है, तो ये फ्लास्क मैंने सिंगल नेक यहाँ पे रख दिया। अब क्या करूँगा, उसके ऊपर एक कनेक्टर में लगाऊंगा, तो ये कनेक्टर मुझे मिल जाएगा, कहाँ गया, ये रहा। ये मर्क्यूरी सील वाला एक कनेक्टर यहाँ पे रखना हो तो रख सकता हूँ। यहाँ पे मर्क्यूरी सील वाला ये नहीं है, मर्क्यूरी सील वाला यहाँ पे होगा एक, शायद ये रहा मर्क्यूरी सील वाला कनेक्टर है, तो ये मैंने यहाँ पे रख दिया है। यहाँ पे कोई भी सेटअप आप रख सकते हो। अब आगे कंडेंसर करना है तो कंडेंसर वो भी यहीं पे था, ये रहा कंडेंसर, ये लगा दिया हमने कंडेंसर। ओके, now उसके आगे एडेप्टर करना है तो एडेप्टर भी यहाँ पे था, ये रहा एडेप्टर। और नीचे कलेक्शन के लिए हम रखते एक बीकर, तो बीकर भी यहीं पे था, ये रहा बीकर।
तो पूरा रिएक्शन सेटअप आपको जो भी दिखाना हो डिस्टिलेशन के लिए या कुछ भी कर सकते हो। और अच्छे से ड्रॉ करना हो तो ये ऐसे करके देखो यहाँ पे बहुत सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी, है ना। सर्कल हो, स्क्वायर हो, कुछ भी ऐसा आर्क भी करना हो तो ये सिलेक्ट करके आप ऐसी एक बॉर्डर अच्छे से बना दो तो पूरा ये रेडी हो गया। और इसको कॉपी करके पेस्ट कर दो word में तो ये पूरा डायग्राम आ जाएगा word में या PowerPoint में, जैसा आप करना चाहो। अगर कहीं पे भी गलती होती है तो ये रहा इरेजर, तो इरेजर से आप उसको इरेज कर सकते हो, लाइक इसको भी कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो, जैसा आप इरेज करना चाहो उसको कर सकते हो। अगर किसी रिएक्शन में अगर आपको कुछ ऐसा दिखाना हो कि कॉम्प्लेक्स बन रहा है तो ये बड़ा सा स्क्वायर कॉम्प्लेक्स दिखाने के लिए भी है। कुछ ऑर्बिट्स दिखानी हो तो ऑर्बिट भी आप दिखा सकते हो। ये रही ऑर्बिट्स, वेरियस ऑर्बिट्स हैं। अगर बेंजीन में दिखानी हो तो, या कोई भी स्ट्रक्चर के अंदर आप ये काम कर सकते हो। कुछ रिएक्शन की मैकेनिज्म हो तो मैकेनिज्म को दिखाने के लिए अगर आपको फिश हुक एरो चाहिए तो वो यहाँ पे मिल जाएंगे। लाइक मैं एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ और उसके अंदर ये यूज़ करके पहले ये सब इरेज कर दिया और मैं ऐसे एक लॉन्ग चेन ही लेता हूँ। ये चेन ले ली, यहाँ से मैं एक ऐसे ग्रुप के बारे में ये कर दिया यहाँ पे, और यहाँ पे रख देते हैं ओ रख देते हैं। और मुझे कुछ दिखाना है शिफ्ट ऑफ बॉन्ड, तो ये फिश हुक एरो यूज़ किया और यहाँ से मैं इसको ऐसे दिखा सकता हूँ। अगर ऑक्सीजन पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिखाने तो कैसे करेंगे, यहाँ पे जाओ और ये lone pair of electron oxygen पर सिलेक्ट करो और ये आ गई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो ये सब भी आप मतलब मैकेनिज्म भी दिखानी हो chemdraw में तो वो भी आप कर सकते हो। तो I think हमने काफ़ी सारा कवर कर लिया है chemdraw में कि कैसे आप chemical structure ड्रॉ कर सकते हो, केमिकल रिएक्शन लिख सकते हो, 1H NMR predict कर सकते हो, 13cnmr predict कर सकते हो, CHN elemental analysis कर सकते हो, मास एनालिसिस की पिक भी फाइंड आउट कर सकते हो, 3D model कैसे जनरेट कर सकते हो। तो काफ़ी कुछ हमने कवर कर लिया है, लेकिन ये सब basic है, इसमें काफ़ी कुछ advance में भी जा सकते हैं, लेकिन अभी हमारे काम का सिर्फ इतना ही है। अगर आपको ऐसे वेज बॉन्ड या ऐसे हैश वेज बॉन्ड करना हो तो भी आप वो यहाँ से कर सकते हैं। मल्टीपल बॉन्ड यहाँ पे पॉसिबल है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि ये chemdraw software free software नहीं है, ये आपको परचेस करना पड़ेगा। और अगर आपको फ्री में यूज़ करना है तो 14 डेज़ का ट्रायल मिलेगा और वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो तो मैं ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक रखूँगा, वहाँ से जाके आप उसको डाउनलोड कर सकते हो।
काफ़ी स्पीड में मैंने ये पूरा कवर किया है, लेकिन आप आराम से इसको कम्प्लीटली देख के समझ सकते हैं कि क्या क्या आप इसमें कर सकते हो। एक और इम्पोर्टेंट बात कि अगर आपको कुछ ग्रुप हाईलाइट करने हैं तो भी आप कर सकते हो बाय कलर। लाइक मुझे ये OH को कुछ कलर देना हो, रेड कलर, तो यहाँ से उसको कलर भी दे सकते हो। तो ये सब कुछ पॉसिबल है chemdraw में। यहाँ पे बहुत सारी टूल बार भी आपको मिल जाएगी एज पर your work, और आपका काम भी होता रहेगा। तो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, आपने कुछ फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और नई अपडेट्स जो भी मेरी आएगी, लाइक अभी स्टार्टिंग में देखा होगा आपने कि हैंड रिटन वीडियो जो था वो वीडियो कैसे बनाते हैं, तो मेरा नेक्स्ट वीडियो वही होगा। तो वो कैसे बनाते हैं वो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, तो वो आपको न्यू अपडेट मिलती रहे। So thank you for watching and keep supporting us.